हेलो फ्रेंड्स राधे राधे कैसे आप सब और आज है मकर संक्रांती तो मैं देने मैंने मिंसी है खिचड़ी रेविडी मुफली और यह देने के लिए जाओंगे मंदिर में मेरी पुजा हो चुकी है और कुछ पैकेट विशाखा त्यार कर रही है रेविडी मुफली कजच करेंगे और कुछ पैकेट करेंगे विशाखा अलग से त्यार और ऐसे ही 14 चीजें हर साल में में नस्ती ही कुछ ना कुछ नया कि दू कि चार पाथ छे साथ आठ नो देस ग्यारा दारा यह तो तेरा है तेरा है पापन तेरा एंग वर गिरना एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दर ग्यार बर तेरा चोदा यह कलग रख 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 यह मेरा हत के बनाए वह सही तो है और यहां पर विशाखा ने मेरी करणा दी है थोड़ी सी मदद तो विशाखा की मदद से मेरे पैकिट त्यार हो गए है कि अफो आठ बजे विशाखी क्लास है और मीरा को सारा काम का नास्ता बनाना था और विशाखा की होनी 18 कि नास्ता पानी कर लेगी और घर नहीं जाना भी है तो और यह थोड़े से भी ट्यार कर दिया हैं थोड़े से वी तो नहीं तो बाके पैकेट और यह तो वहाइँ तियार खार जाएंगे वह में आपको बताऊंगे की वीडियो में तो पहले और यहार पर फलाल जितने पैकेट 14 मेरे त्यार हो चुके हैं तो पहले मैं इसको मिनस लेती हूं और यहां पर जा रही हूं में मंदिर और मैंने देखो शोल भी नीले जल्दी में ठेंड में जल्दी भी जादा है इससे में जल्दी भो जादा हो रही हूं मुझे कि नास्ते पानी में लेट हो रहा है सबको अब चाय पीने और चाय तो मुझे भी पीने है सचता हूं तो काफी देर होगे उठेवे और फिर थोड़ा सा काम निमटने वाला होता पिर चाय की तलब जाता ही लग जाती है तो यहां पर पहले मंदिर हो क्या होंगे फिर म मैं कहां जा रही हूं आज है सकरात और सकरात पे आप से जो भी हो सके आप वो दान करें जादा कम थोड़ा जितना भी आप से बन पाए आप उस तरह करें पूरी शद्धा से तो कहते हैं कि सकरात पे आपको कुछ ना कुछ दान जरूर करना चाहिए तो मैंने यह थोड़े में कितने लोग मिलेंगे कुछ पीछे जो मिले थे लोग उनको मैंने बाड़ती है तो पुरे नोड़ा गूंचुके हैं तो बरीब व्यक्ति ने रिका मुझे लगता है कि नोड़ा में कोई गरीब है ही ने ऐसे हैं कोई अभी देखते हैं आगे कोई मिलता है तो उसे देंगे अब जहतों कोई दिखाई रही है अब देखते हैं कहां ढूबते हैं तो हमारे दो पाकेटे भी अब पूरे बढ़ चुके हैं हमारा काम पूरा हो चुका है यह वाला और बस आते वे रस्ते में दिखी हैं मूफिलियां तो हमने सोच़ा चलो खरीद लेते हैं लेकिन जब मूफिलियां थोड़ी खाके तो सक्राथ में मैं बना रही है यह पर तिल के लड़ू यह तिल और गुड़ के लड़ू बनाऊंगी और बनाऊंगी मैं खिचडी उड़त दाल की कानजी का भोगला आने के लिए सुभी बनाई थी मैंने पूरी और कचोड़ी और आलू की सबजी अब थोड़ा हलका खाने क पूरी मन है तो मैं इसलिए बना रही है और जो मैंने काम किया था वह मेरा अच्छे से हो गया मुझे खुशी है मैंने थोड़ा सका करा लेकिन करा तो मेरे दिल को बहुत खुशी मिली तो तो चलिए पहले तिल के लड़ू बना लेते हैं और आज का दिन तो सच में पता इ कर दें में खाना और यहां पे लिए मैंने एक पाव के करीब तिल उर्कको भूंची लोंगी मदर व्लाल लग हो यह से भून belong मुझे काले करने और जीतना मा तीलतिकी है उतने ही अन्दाजे से लिलनी है मैने गोड और यह ।मेह सुम्ह Victory पहलं चुकि है इनको गुलावी ह तो इसे मैं हलका से पर पीस लूँगी तो यहां पर मैंने आधे ती पीस है आधे नहीं पीस है इनको कर देंगे और वह भी मैंने दर्वरे पीस है इनको कर देंगे में आप चाहेते से मुखली वदाम काजु जो मजी डाल सकते हैं लेकिन अब नहीं डाल रही हूं और इसमें डाल दूगे कड़ाई गरम हो चुकी है अब इसमें डाल दूगे गुड़ और थोड़ दालोंगी से पानी और गुड़ को दोने पात इसमें अधु पिघल आल के पात इसमें अधुक में और लेकि पात रही है थोड़ो से measurement एंक अधिest अजना गुड़ को पिखलने में जादा समय भी नेकता जल्दी ही पिखल जाता है और फोड़ा नहीं पिखल जायागा यसी जादा मुझे फोड़ फाड़ के डालने चूट नहीं थी जैसे जैसे आच लगती रहेगी इसमें इसमें पिखलता रहे ज्यादा टैम भी ने और एक दिल और सो कल्डेंगे चीसे मिक्स अबरस उसे थोड़ा से चलाने के पाथ अभी होजे आगा ठंडा तो इसके बांदेंगे हम रट्टू थोड़ा सा ठंड़ा होने के बाद एफिस के बांदूरी में रट्डू रट्डू यहां पर थोड़ा थोड़ा पानी का हाथ लगांगे रट्डू रट्डू तो इसी के साथ करते हैं वीडियो का एंड वीडियो चीरत लाइक करेंगा चैनल को दूशेर जरूर करें तब तक के लिए हैपी सक्राइट